Hello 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 dear students, तो आज हम देख रहे हैं IOQM episode zero three. Episode number three में इससे पहले एपिसोड जीरो वन, जीरो टू हम कंप्लीट कर चुके हैं, जहाँ पर बातें कर रहे थे किससे, प्रॉब्लम रिलेटेड टू IOQM के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, उनसे रिलेटेड प्रॉब्लम और हम किस तरह से इनको वेरी क्विक सॉल्व कर सकते हैं। तो आज और भी देखें कुछ अलजेब्रा से रिलेटेड प्रॉब्लम को, उनको हम कैसे फास्ट और क्विकली तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। बता देता हूँ, जो विद्यार्थी Class 8 से लेकर 12th में स्टडी कर रहे हो, जिनका मैथ में इंटरेस्ट होता है, तो डेफिनेटली ये प्रॉब्लम आपके लिए बहुत आसान बन जाएंगी आज के इस एपिसोड से। ओके, चलो तो आ जाए पेन एंड कॉपी लेके एक बार थम्स प्रेस कर दें। Everything is okay, great great great. हाँ चलो तो स्टार्ट करते हैं प्रॉब्लम से। आपका एग्जाम है थर्ड ऑफ सितंबर को, और बेटा ये इसमें आप सभी एलिजिबल, जो Class 8 से लेकर 12th तक के विद्यार्थी हो, सभी के लिए आप एलिजिबल विद्यार्थी हो। ठीक है, जैसे हम कंटिन्यू सीरीज में देख रहे हैं, तो आज हम स्टार्ट करेंगे कुछ अलजेब्रा की सीरीज से रिलेटेड प्रॉब्लम। जैसे यहाँ पर हमने देखा प्रॉब्लम गिवन है आपको A one is equal to आपको वन वैल्यू गिवन है, A M plus N is equal to A M plus A N plus M into N, something is given. और आपसे आज किया एम और एन यहाँ पर पॉजिटिव इंटीजर, ए ट्वेल्व की वैल्यू आस्क कर रहा है। तो जब भी ऐसा कुछ गिवन हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जो डेटा गिवन है उसका हमें यूटिलाइज करना चाहिए। क्या डेटा गिवन है हमें, ए वन गिवन है, तो क्यों ना इसमें एम और एन को अगर मैं वन वन पुट कर देता हूँ तो ये कहानी कुछ ऐसे बन जाएगी, A one plus one which is two, A one plus A one plus one into one, ऐसा कुछ हो गया। ए वन की वैल्यू ऑलरेडी गिवन है आपको, तो वन प्लस वन प्लस वन, तो it will become like three, है ना, थ्री मिल गया। तो ए टू की कहानी क्या मिल गई आपको, थ्री। नाउ हम ए फोर भी फाइंड कर सकते हैं, अगर एम और एन को मैं इक्वल पुट कर देता हूँ, यहाँ पर हमने वन पुट किया, इस बार हम एम और एन की वैल्यू को टू पुट कर देते हैं। जैसे ही टू पुट करें तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, two plus two which is four, तो ये मिल गया A two plus A two plus two into two, A two three, ये भी थ्री और टू इंटू टू is four, तो इसकी वैल्यू क्या मिल गई आपको, टेन मिल गई। अच्छा ए फोर भी टेन मिल गया, तो ए एट भी फाइंड करके देख लेते हैं, आगे मेरा काम आएगा। तो एम और एन को अगर मैंने फोर पुट कर दूँ, ए एट मिल गया। ए एट की वैल्यू क्या हो जाएगी, A four plus A four plus four into four. A four की वैल्यू ऑलरेडी आप फाइंड कर चुके हैं, टेन प्लस टेन, और ये हो जाएगा four into four which is sixteen, sixteen plus twenty direct लिख देते हैं थर्टी सिक्स है। अच्छा ए सिक्सटीन अगर आस्क करता तो डायरेक्ट हम ए एट ए एट पुट कर देते, लेकिन सिक्सटीन नहीं, इसने ए ट्वेल्व आस्क किया, तो बताओ अब क्या करें। क्लिक कर गया, हाँ एक सिंपल सा तरीका, अगर इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर दें, लेट सपोज this one और this one, दोनों को ऐड किया हमने तो समझ भी आ रहा है ए फोर और एट एट का मेरा यूटिलाइज हो जाएगा। तो ऐसा कंसीडर कर सकते हैं कि एम को मैंने अगर फोर पुट कर दिया और एन को अगर एट पुट कर दें तो ए ट्वेल्व मिल जाएगा, और यहाँ पर हो जाएगा A four plus A eight plus four into eight, ऐसा कुछ मिल जाएगा। अच्छा ए एट और ए फोर दोनों की वैल्यू हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। गुड गुड है ना, वेरी गुड। अगर आपने फाइंड कर लिया तो वेल एंड गुड, नहीं किया तो एक बार देख लें। तो ये हो गया फोर और ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स और अच्छा टेन प्लस थर्टी सिक्स और यहाँ पर हो जाएगा आपका थर्टी टू, हाँ कुट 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 कुट, ठीक है। तो ये मिल गया मुझे forty six, forty six plus thirty two कितना हो जाएगा seventy eight. This is your final answer. तो सीरीज पे बेस्ड प्रॉब्लम डायरेक्ट आप इस तरह से इनिशियलाइज करेंगे। करेक्ट, गुड गुड, है ना बेटा। आंसर आपने फाइंड कर लिया, शेयर जरूर करें आप, है ना। इस तरह के और भी प्रॉब्लम देखने के लिए हमने क्या किया है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं बेटा, वहाँ पर आपको ऑलरेडी पी डी एफ्स गिवन है, प्रैक्टिसिंग करने के लिए सॉल्यूशन भी गिवन है, और IOQM का स्पेशली एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया हुआ है, उसको आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर ऑल पीडीएफ ऑल अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। करेक्ट, चलो और आगे चलते हैं। जैसे नेक्स्ट प्रॉब्लम ये गिवन है, X by Z are the positive number satisfying the X plus one upon Y is equal to four, Y plus one upon Z is equal to one, Z plus one upon X is equal to seven by three, find the value of X by Z. देखो जब भी ऐसी कुछ कहानी गिवन होती है तो हम जो डेटा गिवन होता है फर्स्ट ऑफ ऑल उसका यूज करना सीखें। अच्छा, इसका यूज कैसे कर सकते हैं? अगर मैं इन सबको चाहूँ तो मल्टीप्लाई करके एक बार देख लेते हैं, क्योंकि एडिशन तो एक्स बाई जेड नहीं बनेगा, तो डेफिनेटली अगर ये तीन इक्वेशन तीनों का मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो कुछ हम ऐसा करेंगे, x plus one by Y है ना, और यहाँ पर y plus one by Z और ये z plus one by X is equal to यह होगा four multiply one multiply something, तो ट्वेंटी एट बाई थ्री है ना, ऐसा कुछ मिल गया। अगर इनका मल्टीप्लाई कर तो x multiply y multiply z क्या मिल गया, एक्स बाई जेड मिल जाएगा, है ना। तीनों का मल्टीप्लिकेशन क्या मिल गया, x into y into z, one upon x one upon y one upon z क्या मिल गया, one upon x by z मिल जाएगा। अच्छा, और क्या मिलेगा वो भी देख लेते हैं। अगर x का मल्टीप्लाई करें वाई से तो एक्स वाई मिल गया, और फिर वन अपॉन वाई से होगा तो वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, ओनली क्या बचेगा एक्स। और सिमेट्रिक टर्म दे रखी तो क्या हो जाएगा, सेम वाई सेम जेड। अच्छा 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 अच्छा, ऐसे ही अगर एक्स बाई एक्स मल्टीप्लाई रहा होगा, है ना, या एक्स बाई मल्टीप्लाई रहा होगा किससे, एक्स बाई जेड से, तो one upon x one upon y one upon z ऐसे भी मिल रहा होगा, one upon x one upon y plus one upon z, twenty eight by three है। हाँ, करके देख लेना, करके देख लेना बेटा। तो अच्छा ये क्या हो रहा है, इसका डेटा ऑलरेडी गिवन है आपको, क्या ये समेशन है? यस डेफिनेटली, इन तीनों इक्वेशन का क्या है, समेशन है। तो तीनों का समेशन है क्या? अगर मैं तीनों का समेशन कर दूँ four plus one plus seven by three, ये कितना हो गया five, five plus seven by three, twenty two by three, twenty two by three अगर इधर भेज देते हैं तो ये माइनस हो जाएगा ट्वेंटी टू बाई थ्री और it will come six by three which is two, क्या मिल गया टू। अब यहाँ से हम ऐसा कुछ फाइंड करते हैं, देखो x by z plus one upon x by z, इसको थोड़ी देर के लिए मैं बोल देता हूँ कि ये ए है और ये क्या वन अपॉन ए है और ये क्या टू गिवन है।
वैसे तो हमें पता होता है a plus one upon a is equal to two के वन होता है, ए की वैल्यू वन होती है, ये पॉसिबिलिटी होती है। फिर भी आपको समझने के लिए, क्योंकि Class 8 का विद्यार्थी बैठा हुआ है मेरी क्लास में, तो उसको समझने के लिए क्या किया हमने, एलसीएम लिया। एलसीएम लिया तो कुछ ऐसी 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 कहानी मिल गई। तो ए माइनस वन का whole square is equal to zero, it means the value of a is equal to क्या मिल गया, वन मिल गया। अच्छा ए क्या है आपके लिए, x y z is equal to one, it means the value of x y z will be one, और यही हमसे क्वेश्चन में आस्क किया था। ठीक है, इस कंसेप्ट को रिमेंबर ही करना बेटा ना, कि कभी भी अगर आपको गिवन होता है a plus one upon a is equal to two given है, और ए अगर यहाँ पर एक पॉजिटिव नंबर है, ए अगर यहाँ पर एक पॉजिटिव है, क्योंकि एक्स बाई जेड क्या पॉजिटिव नंबर, तो डेफिनेटली ये भी एक पॉजिटिव रहा होगा। तो अगर ए पॉजिटिव है, ए पॉजिटिव है तो डेफिनेटली ए की वैल्यू क्या रही होगी, वन रही होगी। ठीक है, और ऐसे ही केस में अगर कभी भी अगर ए नेगेटिव हो जाए, ए नेगेटिव हो जाए तो डेफिनेटली ए की वैल्यू माइनस वन ही रही होगी। खैर इलेवन ट्वेल्थ के विद्यार्थी समझ जाते हैं आसानी से, लेकिन Class 8 का जो विद्यार्थी उसको इस तरह से देखना होगा। करेक्ट, ठीक है, गुड गुड है ना, वेल डन, आपने सॉल्व कर लिया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत। चलो नेक्स्ट देखें, ये गिवन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। देखो ऐसे क्वेश्चन को देखते ही ना एक हलचल हो जानी चाहिए क्या, कि इस तरह की हमको सिमेट्री बना लें और वहाँ से एक्स की वैल्यू को फाइंड करने की कोशिश करें। इक्वेशन को सिंप्लीफाई ना करें आप, है ना, नहीं तो बहुत ज़्यादा फंस जाओगे। जैसे ये गिवन है x to the power four something something, हम कोशिश करें इसी फॉर्म में इसको बनाने के लिए ना। अच्छा, इसको बनाने के लिए एक कहानी मुझे आ, सिखाई गई है क्या, कि अगर मैं क्या फोर को ऐसा लिख सकता हूँ, root two to the power four, हाँ ये सही है, है ना, ये सही लिखा हुआ है, क्यों ऐसे root two root two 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 into two क्या होगा फोर। तो क्या मैं इसको ऐसा लिख देता हूँ यहाँ पर भी कि ये रूट टू की पावर क्या है, फोर है, ऐसा है ना। अच्छा अच्छा अच्छा, थोड़ा और मैनिपुलेशन किया तो इसको हमने ऐसा भी राइट कर सकते हैं कि ये रूट टू, क्योंकि इसकी वैल्यू ऑलरेडी क्या आ रही है, फोर आ रही है, तो ये रूट टू और इसकी पावर क्या फोर, ऐसा लिख सकते हैं। सर ये कुछ ज़्यादा ही हो गया, किस तरह है, नहीं नहीं बेटा समझा, ये क्या लिखा हुआ है, फोर है ये, और root two the power four भी क्या होता है, फोर होता है, तो आर एच एस में भी क्या दे रखा था आपको, फोर दे रखा, तो मैंने बस सिंप्लीफाइड करके उन दोनों को बैलेंस कर दिया, ये इक्वल उसको राइट कर दिया। ऐसा क्यों किया, क्योंकि यहाँ से आप x को अब आसानी से फाइंड कर लेंगे, यहाँ पर बेस, यहाँ पर बेस, इसका बेस, इसका बेस, इसकी पावर, इसकी पावर सेम है, it means can be right root x is equal to root two. तो x की वैल्यू मिल गई क्या, रूट टू। एक्स की वैल्यू मिल गई तो यहाँ पर पुट कर लेते हैं, तो ये कुछ ऐसा मिल गया मुझे रूट टू, और ये रूट टू का स्क्वेयरिंग ऐसा मिल गया, और यहाँ पर हो गया रूट टू और root two to the power eight ऐसा हो गया। अच्छा रूट टू स्क्वेयरिंग क्या होता है, ये रूट टू और इसका स्क्वेयरिंग क्या टू, तो ये क्या वैल्यू मिल गई, टू मिल गई ना। इधर देख लेते हैं root two to the power अगर फोर होता तो क्या मिलता हमें, फोर ही मिलता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा ना, सही है। क्या मिल गया, सिक्सटीन मिल गया, ठीक है। कैसे सिक्सटीन मिला बेटा, समझ लेना, समझ लेना। ये क्या लिखा हुआ है, root two to the power eight की वैल्यू मैंने क्या लिखी है, सिक्सटीन है ना। आप भी समझ गए कैसे, power two to the power one by two multiply eight, two to the power four, two to power four की वैल्यू क्या होती है, सिक्सटीन। तो ये क्या मिल गया, सिक्सटीन। और अच्छा, इसकी पावर अगर सिक्सटीन होगी तो ये वैल्यू क्या होगी, two to the power eight, और टू टू पावर एट हमें पता होता है, two plus two fifty six, your answer will become two five eight. So your final value will be two five eight, correct, done. चलो और आगे चलते हैं। जैसे ये क्या बना, let A B C are the positive integer satisfying A cube minus B cube is minus A B is equal to twenty five के बना। तो कुछ ऐसा कर लें, A cube minus B cube minus A B is equal to क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव है ना। इस माइनस ए बी को उधर अगर मैं भेज देता हूँ तो A cube minus B cube is equal to क्या होगा, ट्वेंटी फाइव प्लस ए बी, ऐसा कुछ हो गया। और A cube minus B cube का अगर फॉर्मूला ओपन कर दूँ तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस बी, ये हो गया A square plus B square और माइनस ए बी। कुछ कुछ फ़ायदा मिलेगा इससे, यहाँ देखते हैं कुछ फ़ायदा मिलेगा। ये ट्वेंटी फाइव प्लस ए बी है ना, ऐसा कर दिया। देखो इसको करने से फ़ायदा क्या मिला, कुछ कुछ हम कंपेयर करने की कोशिश करेंगे। अगर मैं इसका मल्टीप्लाई इसके साथ में करता हूँ तो A minus B multiply of A square plus B square, और ये क्या मिल जाएगा, A minus B multiply of A B is equal to twenty five plus A B है। हम कॉफिशिएंट की कंपेयर कर लेते हैं। कॉफिशिएंट की कंपेयर कैसे, यहाँ पर ए बी का कॉफिशिएंट क्या है, वन, कुछ नहीं है तो क्या होगा, वन है ना। अच्छा यहाँ पर भी ए बी का कॉफिशिएंट क्या है, ये समथिंग। तो एक कंपेयर की तो कुछ ऐसा रिजल्ट बोल सकते हैं यहाँ से कि ए बी यहाँ प्लस आएगा ना, प्लस आएगा, सही है। ए माइनस बी की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। अच्छा ए माइनस बी की वैल्यू वन होगी तो यहाँ पर हमने फिर से देखा ए माइनस बी की वैल्यू को अगर वन कंसीडर करेंगे तो ये वन हो गया, तो ये जो वैल्यू है वो किसके इक्वल हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव के। It means A square plus B square की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव। और ऐसा हमें आता है क्योंकि यहाँ पर दे रखा है ए बी पॉजिटिव इंटीजर ही है, तो दो इंटीजर के स्क्वायरिंग का समेशन ट्वेंटी फाइव हो, इनका डिफरेंस क्या हो, वन हो, तो इंटीजर क्या हो जाएगा, ए इज फोर और बी इज थ्री। नेगेटिव नहीं लेंगे क्योंकि ये क्या दे रखा है, इसलिए पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। तो ए मिल गया, बी मिल गया। अब आपसे फाइंड क्या करवा रहे, A square plus B cube. तो A square which is like four square plus three cube, four square which will be sixteen plus twenty seven, answer will become three forty three है।
आसान था, हाँ, थोड़ा ट्रिक यूज करना है ना, थोड़ा थोड़ा मैनिपुलेशन करना होगा, क्योंकि आप दे रहे हैं इंडिया का सबसे, इसको टफेस्ट बोल सकते हैं मैथ्स के लिए। अभी खैर हालांकि होगा इससे और बड़ा एग्जाम आपका I N M O, लेकिन ये उसका एंट्री लेवल है ना, और आप वर्ल्ड में चैंपियन बनने जा रहे हो मैथमेटिक्स के, तो जब वर्ल्ड के चैंपियन बनेंगे तो डेफिनेटली इस तरह की प्रॉब्लम तो हमें फेस करनी ही होगी और उनको सॉल्व भी करना होगा, ठीक है। चलो बेटा, इसका कंप्लीट कोर्स है ना, हम ऑलरेडी वैसे ईयर लॉन्ग तैयारी करते आ रहे हैं, और जो विद्यार्थी हैं जो फिर से अब आपका एक इस एग्जाम के बाद फिर से कंटिन्यू बैच कर लेना है ना, तो वो बैच है, वहाँ पर हम डिटेल डिस्कशन कर रहे हैं। अभी खैर हम क्वेश्चन की प्रैक्टिसिंग कर रहे हैं, वहाँ पर हम क्या करते हैं, टॉपिक वाइज एनालिसिस करते हैं, टॉपिक वाइज हम स्टडी करते हैं। तो खैर वो आप लोग ऑलरेडी स्टडी कर चुके हो, नहीं किया तो कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे, साथ साथ में प्रैक्टिस करते रहना। कोर्स ऑलरेडी गिवन है, वेबसाइट पे गिवन है, प्लेटफॉर्म पे गिवन है, सब जगह कोर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन गिवन है x square plus four y square plus sixteen z square equal to forty eight और something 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 x square plus y square plus z square. जब ऐसा कुछ गिवन होता है तो डेफिनेटली मेरा मन होता है कि a plus b plus c का होल स्क्वायर बनाने की कोशिश करें। अच्छा कैसे बना सकते हैं, तो लेट्स से मैं इसको बोल देता हूँ कि इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर मेरे पास क्या है टू है, और इनको सिंप्लीफाई करने का तरीका क्या है कि हम कुछ ना कुछ मैनिपुलेट करें, कुछ परफेक्ट स्क्वायर वाली फॉर्म में लेकर तो आते हैं। अच्छा लेकर आने के लिए मैं एक काम कर लेता हूँ, equation one minus two times over equation two ऐसा कर लें। देखो इससे मिलेगा क्या, अगर ऐसा मैंने किया तो यहाँ पर मिल गया x square plus four y square sixteen z square minus two times over x y minus eight times over y z minus four times over z x is equal to, इधर हो जाएगा फोर्टी एट, फोर्टी एट और minus two into twenty four which is also zero. तो क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है, है ना। अच्छा ये कहानी से मुझे कुछ नज़र आ रहा है, ये कुछ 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 ऐसा हो रहा है कि अगर मैं इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दूं और टू से डिवाइड कर दूं, जैसे कभी भी अगर गिवन है आपको a square plus b square plus c square minus a b minus b c और माइनस सी ए, ऐसा कुछ गिवन है। अगर मैं इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दूं और टू से क्या कर दूं, डिवाइड कर दूं, टू से मल्टीप्लाई किया तो ये वन अपॉइंट टू ऐसा कुछ मिल जाएगा मुझे, two a square two b square चलो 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 लिख लेते हैं, लिख तो लेते हैं ना, x y minus y z हम्म, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड किया, तो क्या मैं इसको डायरेक्ट ऐसा लिख सकता हूँ, बताना मुझे ना, मेरा मन हो रहा है इसको लिखने का कि इसको लिख सकते हैं आप ए माइनस बी का होल स्क्वायर और बी माइनस सी का होल स्क्वायर और सी माइनस ए का होल स्क्वायर। देखो उससे मिलेगा क्या, है ना, उससे मिला क्या वो चेक करना है मुझे। ये इसको ऐसा ही लिख लो ना, चलो लिख लेते हैं, लिख लेते हैं। मैंने वन बाई टू से मल्टीप्लाई इधर इक्वेट कर देता हूँ मैं ना, जिससे कंफ्यूजन नहीं होगा। इसको मैं ऐसा लिख देता हूँ कि अगर मैंने स्क्वेयरिंग किया तो क्या मिलेगा आपको, A square plus B square plus C square minus A B minus B C और माइनस सी, है ना। आपको दिख भी रहा होगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर करें, A square plus B square minus two A B, B plus C whole square minus two A B, C plus A square minus two A B, तो यही आपको मिलेगा। अच्छा ये ऑलरेडी गिवन है मुझे ना, प्रीवियस इक्वेशन में क्या गिवन है, यही गिवन है एक तरह से। तो क्या इसको इस वाली फॉर्म में लिखा जा सकता है? हाँ लिख सकते हैं। तो अगर मैं लिख दूं वन बाई टू ऑफ समथिंग, ये ए माइनस बी तो x minus two by whole square और ये हो जाएगा two by minus four z whole square और four z minus x whole square is equal to क्या हो जाएगा, जीरो, है ना। ऐसा कर सकते हैं बिल्कुल। अगर ऐसा मैंने यहाँ से किया, तीन नंबर का ना, थ्री पॉजिटिव नंबर है और उनका अगर स्क्वेयरिंग का समेशन जीरो हो रहा है, जैसे A square plus B square plus C square is equal to zero, ये रियल नंबर है, पॉजिटिव है, तो तभी जीरो हो सकता है जब A is equal to B is equal to C B क्या रहा हो, जीरो रहा हो, ये तभी पॉसिबल है ना। तो यहाँ पर इनकी वैल्यू क्या होनी पड़ेगी, जीरो होना पड़ेगा, और जब ये जीरो हो जाते तो एक्स इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा, यहाँ से टू बाई और यहाँ से by two by is equal to something, तो ये क्या मिल जाएगा मुझे, एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर जेड, ऐसा कुछ मिल गया। मतलब एक्स बाई जेड में एक रिलेशन मिल गया और इस रिलेशन में ऑलरेडी रिलेशन आपको गिवन है, तो एक्स बाई जेड की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। इसको फाइंड करने के लिए हम कुछ लैम्डा लेट कर लेते हैं कि हमने एक लैम्डा एक कांस्टेंट लेट कर लिया, और अगर हम इसको एक्स को डिवाइड भी करते हैं बाय द फोर तो क्या हो जाएगा, x by four y by two और z by one is equal to lambda. तो एक्स इज इक्वल टू मुझे यहाँ से मिल गया four lambda, y is equal to मिल जाएगा टू लैम्डा और जेड इज इक्वल टू मिल जाएगा लैम्डा। और लैम्डा की जब एक्स बाई जेड की वैल्यू किस में पुट कर दे, इस वाली इक्वेशन में पुट कर दें, यहाँ से आपको लैम्डा फाइंड हो जाएगा। तो चलो चेक कर लेते हैं, ये क्या मिल गया, lambda four lambda square two lambda square into four और ये sixteen into lambda square is equal to forty eight. तो forty eight lambda square is equal to क्या मिल गया, फोर्टी एट लैम्डा की वैल्यू क्या मिल गई, वन। अच्छा लैम्डा वन है क्योंकि पॉजिटिव नंबर दे रखे हैं ना, इस तरह से तो गिवन है आपको रियल नंबर है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या मिल जाएगी आपको, ये मिल गया फोर, ये मिल गया टू और ये क्या मिल गया वन। आपसे क्या पूछा, x square plus y square plus z square, value put कर दो, फोर का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर और प्लस वन है, कितना हो जाएगा sixteen, twenty one. This is your answer.
ठीक है, कुछ कंसेप्ट यूज होंगे बेटा। बेसिक देखो, कंसेप्ट बेसिक है, class eight I think ninth tenth में तो हमने स्टडी किया ही था ये, चाहे आप अकेडमिक भी देगा तो भी स्टडी आपने कर लिया होगा। नोट कर लें इसको, डन, गॉट गॉट है ना। चलो और आगे चलते हैं। जैसे ये गिवन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, A B C are the positive real, uh, integer given है, A B C D something, A is equal to B C D, B is equal to C D A और C is equal to D A B और A D is equal to A B C, इस तरह से कुछ गिवन है। कुछ एक रिलेशन फाइंड किया, अगर यहाँ से आपको ए बी सी की अगर वैल्यू मिल जाती है, क्या मिल जाती है, ए बी सी की अगर वैल्यू मिल जाती है तो मेरे लिए बहुत आसान हो जाएगा क्वेश्चन। देखो जब भी ऐसी कुछ कहानी गिवन है तो बेटर है कि आप पहले मल्टीप्लाई करके देख लें। इसने एक हिंट दे रखी कि ए बी सी डी क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है। अगर मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो क्या मिलेगा, ए बी सी डी, इधर मल्टीप्लाई करता हूँ तो थ्री थ्री टर्म क्या रिपीटेड हो रहे हैं, बी बी और बी, मल्टीप्लाई क्या होगा बी क्यूब, तो ऐसे मिलेगा A cube B cube C cube और क्या मिलेगा डी क्यूब। अच्छा हम थोड़ी देर के लिए ए बी सी डी है ना, ए बी सी डी को मैं एक्स लेट कर लेता हूँ, तो ये क्या गिवन है, यहाँ से गिवन हो रहा है एक्स और ये क्या एक्स क्यूब, काटना मत है ना, नहीं तो सॉल्यूशन खा जाओगे आप। तो x cube minus x is equal to क्या होगा जीरो, तो एक्स को मैंने कॉमन लिया तो x square minus one is equal to something, तो एक्स की तीन वैल्यू मिल गई, zero, x is equal to one और x is equal to minus one. देखो जीरो तो हो नहीं सकता क्योंकि पॉजिटिव इंटीजर दे रखे तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। नेगेटिव देखें तो ए बी सी डी ये नंबर ही क्या है, मल्टीप्लिकेशन, पॉजिटिव नंबर का मल्टीप्लिकेशन ऑलवेज क्या आना चाहिए, पॉजिटिव आना चाहिए, तो नेगेटिव ये भी पॉसिबल नहीं है। तो क्या पॉसिबल रहा होगा ये है, और जब ये पॉसिबल रहा होगा A B C D is equal to one, अगर ऑल इंटीजर्स दे रखे हैं वो भी पॉजिटिव इंटीजर दे रखे हैं और पॉजिटिव इंटीजर का समेशन अगर मल्टीप्लिकेशन भी क्या आ रहा है वन आ रहा है, तो ये तभी पॉसिबल है, ये तभी पॉसिबल जब A is equal to B is equal to C is equal to D is equal to क्या रहा हो, वन रहा होगा, तभी पॉसिबल रहा होगा। जब A B C D one one होगा तब तो बेहद आसान बन गया, ये क्या बन गया वन वन वन, अगर ऐड करेंगे सब क्या बन गया four, four to the power four, और ये भी अगर मल्टीप्लाई करें तो फोर स्क्वायर, ये क्या मिल गया फोर का स्क्वायरिंग मिल गया, तो क्या four square which is answer is sixteen. So your final answer will become sixteen, got it, got है ना।
क्लियर? चलो, है ना, आगे चलते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ना, आपको गिवन है यहाँ पर how many number of pair of parallel lines regular polygon of ten sides be selected. चलो देखो, एक रेगुलर पॉलीगॉन दे रखा है, इसकी क्या टेन साइड है। First of all regular polygon आप समझना होगा, ऐसे दस साइड्स बनानी है उसके ना, हम्म, थोड़ा और बड़ा बनाते हैं ना, कुछ ऐसे दस साइड होगी क्या? आ, अगर ये ए है, ये बी है, C D E F G H I J, हाँ हो जाएगी ना, है ना, ई और ये एफ और ये जी और एच आई और जे, ना, टेन साइड बन गई है ना, A B B C C D something something. ऐसा एक पॉलीगॉन गिवन है। अब इसने क्या गिवन किया, पेयर, पेयर मीन्स क्या आपको टू सेलेक्ट करने हैं और पैरेलल डायगोनल। तो देखो डायगोनल बन कैसे सकते हैं, जैसे पहला डायगोनल आपने ये बनाया है ना, दूसरा डायगोनल क्या बनाया, ये बनाया, तीसरा क्या बनाया, ये बनाया, और फोर्थ टिक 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 कुछ गड़बड़ हुई क्या, A B C D E F G H I J, हम्म, हम्म, ठीक है, सही है ना, गड़बड़ नहीं, सही है। तो तीन डायगोनल तो ऐसे बन गए जो इस साइड के पैरेलल आपको मिल रहे हैं। किस साइड के, ए बी के पैरेलल मिल गया ना, और इसके पैरेलल मिल गया, तो ए बी एक साइड के पैरेलल वाले डायगोनल इस तरह से बन सकते हैं। तो ऐसे कितने डायगोनल बने, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने तीन डायगोनल फाइंड कर लिए, पैरेलल डायगोनल है ना। अच्छा, तीन में से आपको कितने लेने हैं, टू। तो थ्री में से, जैसे एन में से अगर आपको आर सेलेक्ट करने हो तो उसका तरीका होता है एन सी आर। क्या होता है, एन सी आर। हो सकता है Class 8th के विद्यार्थी के लिए नया हो तो एन सी आर की वैल्यू होती है N minus one, N minus R factorial और एक है आर फैक्टोरियल, इस तरह से। तीन में से दो सेलेक्ट करने का तरीका होगा थ्री सी टू। अच्छा, अभी मैंने पैरेलल ए बी के लिए है ना, ऐसी पैरेलल बी सी के हो सकते हैं, सी डी के हो सकते हैं, डी के हो सकते हैं, ई एफ के हो सकते हैं। अच्छा, जो बी सी के पैरेलल होगा वो जी एच के भी पैरेलल होगा, तो ये तो सेम कहानी हो जाएगी। तो ऐसे अगर पैरेलल साइड के अगर मैं फिर से कॉम्बिनेशन बनाने लगूं तो कितने कॉम्बिनेशन बन जाएंगे, तो ए बी के पैरेलल एक बन गया, बी सी के पैरेलल सेकंड, सी डी के पैरेलल थर्ड, डी के पैरेलल फोर्थ और ई एफ के पैरेलल फाइव। तो फाइव ऐसे कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। It means we have to do multiply by five. ठीक है, पहले तो ये बना। अच्छा, और इसमें डायगोनल किस तरह से बन सकते हैं, जैसे हम ऐसा भी बना सकते हैं, ये मैं डायगोनल बना रहा हूँ नए, है ना, तो हमने एक डायगोनल ये बनाया है ना, एक डायगोनल ये भी है ना, एक डायगोनल ये बनाया और एक डायगोनल ये, थोड़ा सा सही बनाएंगे तो पैरेलल आएंगे, तो चार डायगोनल ऐसे ही बन सकती है। इसमें मैंने क्या कॉर्नर की पोजीशन को फिक्स कर दिया, जैसे मैं बोलूँ कि यहाँ से स्टार्ट करना है मुझे, है ना, तो ऐसे कितने डायगोनल बने, चार बन रहे हैं। अच्छा, चार में से कितने लेने हैं आपको, दो लेने हैं, तो इसको क्या लिख दो, फोर सी टू। अब ऐसी कितनी पेयरिंग बन सकती हैं, तो अभी जैसे मैंने सी से स्टार्ट किया, फिर ऐसी मैं क्या डी से स्टार्ट कर सकता था, ई से स्टार्ट कर सकता था, एफ से कर सकता था, जी से कर सकता था। जो सी से स्टार्ट करेंगे वो जे से स्टार्ट करें तो क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो ऐसे भी कितनी पेयर बना लोगे आप, फाइव बना लोगे, तो फाइव कॉम्बिनेशन बनेंगे। It means we have to do multiply by five. अच्छा, एन सी टू को फाइंड करना एक और तरीका होता है आसान। जब भी एन सी टू आता है तो उसकी वैल्यू होती है N N minus one divide by two, N N minus one divide by two, तो यहाँ पर हो जाएगा three into two divide by two और मल्टीप्लाई फाइव, और ये हो जाएगा four into four minus one which is three divide by two into क्या हो गया फाइव। तो ये तो मिल गया आपको फिफ्टीन और ये मिल गया आपको थर्टी, तो your answer will become forty five. क्या आंसर हो जाएगा फोर्टी फाइव। राइट। हाँ बेटा, थोड़ा सा कॉम्बिनेशन आपको समझना बेहद ज़रूरी है, जो क्लास जूनियर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। Got it. चलो है ना, नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ना। Sine to the power four x plus sine square x is equal to one और मुझे समथिंग समथिंग फाइंड करना है। देखो ऐसी एक प्रॉब्लम है ना जेई में भी होती है, लेकिन वहाँ पर आ, इस तरह थोड़ा सा चेंज होता है ना, यहाँ पर स्क्वायरिंग की जगह पर क्या पावर वन होती है ना, तो इसको कैसे सिंप्लीफाई करें। अगर मैं थोड़ी देर के लिए ऐसा लेट कर लेता हूँ कि sine square x is equal to मैंने कुछ कुछ, चलो बाई लेट कर लेते हैं, बाई दे रखा है ना, तो ये क्या लिखा हुआ y to the power y square और ये क्या y minus one is equal to zero, और वाई की यहाँ से वैल्यू फाइंड करनी है ना। तो देखो y की वैल्यू क्या मिलेगी यहाँ से y माइनस वन, अगर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला यूज करें तो plus minus root over b square minus four a c one plus four divide by क्या हो गया टू ए। तो y की वैल्यू मिल गई आपको minus one plus minus root over five divide by two, ये समथिंग। अब यहाँ से दो रिजल्ट मिल रहे हैं, या तो root five minus one divide by two हो सकती है वैल्यू, या root over five minus one divide by something negative. लेकिन ये y है क्या, ये साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू है। साइन स्क्वायर एक्स एक स्क्वेयरिंग टर्म है तो नेगेटिव रिजल्ट नहीं होगा, ऑलवेज क्या होगा पॉजिटिव होगा, तो ये हमें रिजेक्ट करना होगा, ये रिजेक्ट हो जाएगा तो ओनली साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू क्या रही होगी ये। अच्छा, जब साइन स्क्वायर थीटा आपको मिल चुका तो कॉस स्क्वायर फाइंड करना बेहद आसान हो जाएगा। कैसे, cos square theta is equal to क्या होता है रूट ओवर, चलो कॉस एक्स डायरेक्ट ही कर लेते हैं ना। अच्छा कॉस स्क्वायर एक्स करना चाह रहे हो, ठीक है, तो ये क्या मिल जाएगा हमें, अगर यहाँ से आपको साइन स्क्वायर एक्स ये मिल गया, साइन स्क्वायर एक्स आपको मिल चुका, और हमें कॉस स्क्वायर एक्स फाइंड करना है, तो क्या हो जाएगा वन माइनस, इसका भी चलो रूट ओवर कर लेते हैं, ये क्या इसकी वैल्यू मिली है। तो अगर sine t sine of x की वैल्यू को मैं लिख देता हूँ एक बार, साइन ऑफ एक्स क्या हो जाएगा root over root over five minus one divide by something है। तो कॉस स्क्वायर एक्स क्या होगा, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला बताओ, कॉस स्क्वायर एक्स, तो कॉस ऑफ एक्स हो जाएगा फर्स्ट ऑफ ऑल तो root over one minus sine square x, है ना, ये होगा। अच्छा one minus sine square of something क्या वैल्यू हो जाएगी, ये समथिंग, तो यहाँ से लिख देते हैं ये root over five minus one divide by something, है ना, ऐसा मिल गया। इसको सिंप्लीफाई किया तो टू टू प्लस वन कितना हो गया थ्री, तो root over three minus root over five divide by क्या मिल गया समथिंग, ऐसा मिला। ये किसकी वैल्यू है, कॉस। आपको क्या चाहिए, इसका स्क्वायरिंग कॉस स्क्वायर एक्स, और इसका भी स्क्वायरिंग ये मिल गया। तो एक तो मैं लिख देता हूँ कि three minus root over five divide by two, इसका स्क्वायरिंग मिल जाएगा, और एक स्क्वायरिंग से रूट ओवर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो it will become like three minus root over five divide by two, है ना। इसको आपको सिंप्लीफाई करना है, तो कुछ कुछ क्या मिलेगा, इसका स्क्वायरिंग किया three plus squaring nine, nine plus five fourteen, fourteen minus six root over five divide by four, और ये हो गया three minus root over five divide by two. LCM लिया तो फोर्टीन प्लस सिक्स कितना होगा ट्वेंटी, और minus six root over five minus two root over five minus eight root over five divide by क्या हो गया फोर। इसको और सिंप्लीफाई कर लोगे फर्दर तो क्या मिल जाएगा आपको five minus two root over five, ये आंसर हो जाएगा five minus two root over five, ठीक है, ये फाइनल आंसर रहा होगा। करेक्ट, गुड है ना, ठीक है। तो अब इससे रिलेटेड और भी मैंने प्रॉब्लम यहाँ पर आपको अटैच कर रखी, उनको आप सिंप्लीफाई करके आना। और वो प्रॉब्लम होता क्या है, जैसे ये जो प्रॉब्लम आपको हम एपिसोड थ्री में जो हम डिस्कशन कर रहे हैं, एपिसोड टू में ऑलरेडी गिवन होती है, कहाँ पर गिवन होती है, डिस्कशन में गिवन है, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लेना। तो एपिसोड फोर की प्रॉब्लम ऑलरेडी आपको गिवन हो, उनको आप सिंप्लीफाई करने की कोशिश करना और उनके सॉल्यूशन देखेंगे हम एपिसोड फोर में, ठीक है। तो अपनी तैयारी को जारी रखना, किसी भी लेवल का आपका डाउट आता है तो डाउट आप शेयर करेंगे, है ना, और वहाँ पर नेक्स्ट कमिंग एपिसोड में हम और भी डिटेल में प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और कोशिश करेंगे वहाँ पर हम मैक्सिमम ज्योमेट्री से रिलेटेड प्रॉब्लम को किस तरह सिंप्लीफाई किया जाता है वो सारे कंसेप्ट वहाँ पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। Okay, bye bye, take care, all the best.